Hello everyone, welcome back to Step Up Academy. मैं मयंक पालीवाल, आपका Accountancy का मेंटर। आज क्या लेकर आए हैं मयंक सर आप लोगों के लिए, देखते हैं। तो class 11 accountancy से बच्चों हमारा जो चैप्टर चल रहा है चैप्टर नंबर 5 accounting equation, आज हम उसका लेक्चर नंबर 2 डिस्कस करने वाले हैं। लेक्चर नंबर 1 में मैंने आपको बताया था बच्चों की accounting equation क्या होता है। हमने वहां पर देखा था कि हमारे पास जितने भी रिसोर्सेज होते हैं वो हमेशा सोर्सेज के इक्वल होते हैं। इन अदर वर्ड्स आपके पास जितने भी एसेट्स होते हैं वो हमेशा कैपिटल प्लस लाइबिलिटीज के बराबर ही होते हैं। और इसके साथ हमने वहां पे कुछ न्यूमेरिकल्स भी देखे थे। अब आज से इस चैप्टर में और क्या रह गया, तो जो इस चैप्टर में और आपके लिए जो रह गया है वो है यहाँ पे कि कई बार इसमें से ऐसे न्यूमेरिकल्स भी आते हैं जिसमें आपसे बोला जाता है कि भाई एसेट्स कैलकुलेट करके दिखाइए, कैपिटल कैलकुलेट करके दिखाइए, लाइबिलिटीज कैलकुलेट करके दिखाइए, प्रॉफिट और लॉस कैलकुलेट करके दिखाइए। तो इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पे हेडिंग में मैंने क्या बना के रखी है कि टोटल एसेट्स, कैपिटल और जो अदर वेरिएबल्स हैं उनको किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कुछ फॉर्मुलेज आपको दिख रहे हैं, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि भाई Accountancy में कोई फॉर्मूले नहीं होते हैं, ये सब डेरिवेशंस हैं, बहुत ही लॉजिकली बनाए जाते हैं। अगर हम बच्चों स्टार्ट करें यहाँ पर पहले से कि assets always equals to capital plus liabilities, तो इसके तो मैं डिटेल में बिल्कुल भी नहीं जाने वाला हूं, क्योंकि मेरा प्रीवियस जो वीडियो था इस पर्टिकुलर चैप्टर से रिलेटेड लेक्चर नंबर 1, इसमें हमने यही देखा है कि assets always equals to capital plus liabilities. लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं बच्चों, इस इक्वेशन को यूज करके, इस इक्वेशन को यूज करके आप लोग जब भी कैपिटल कैलकुलेट करेंगे ना, वो कैपिटल हमेशा बच्चों क्लोजिंग कैपिटल ही होती है। तो अगर आप कभी भी assets equals to capital plus liabilities लगा रहे हैं तो वहां पे जो आपकी कैपिटल कैलकुलेट होकर आएगी वो हमेशा क्लोजिंग कैपिटल ही होगी। इसके बाद आते हैं, अगर हमें किसी और तरीके से क्लोजिंग कैपिटल निकालना है तो कैसे निकाल सकते हैं। अब आप देख रहे हैं कि लंबा चौड़ा पे फॉर्मूला लिखा है। मैं क्या कहता हूं, अरे फॉर्मूला होता ही नहीं है भाई। आपने बिजनेस स्टार्ट किया, आपने बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट किया, क्या बोला जाएगा उसको, ओपनिंग कैपिटल। आपने बिजनेस में और पैसा लगाया तो कैपिटल इंक्रीज ही होगी ना, इसलिए हमने एडिशनल कैपिटल को उसमें क्या कर दिया, ऐड कर दिया है। और बिजनेसमैन बिजनेस से जब जब पैसा और गुड्स निकालेगा, ड्रॉइंग्स करेगा, उसकी कैपिटल क्या हो जाती, कम हो जाती। तो हमने यहाँ पे कैपिटल में से ड्रॉइंग्स को सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब भैया जब भी प्रॉफिट होगा तो ऑब्वियस सी बात है कैपिटल क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, और जब भी लॉस होगा कैपिटल पहले के कंपैरिजन में क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। तो फॉर्मूला क्या बन गया, closing capital equals to opening capital plus additional capital minus drawings plus minus profit and losses. तो ये कोई फॉर्मूला नहीं है यार, बहुत लॉजिकली है। यहां पर देखते हैं अगर हम लोग प्रॉफिट की बात करें तो closing capital minus opening capital, at the year end कितनी कैपिटल है और स्टार्टिंग में कितनी थी, दोनों का डिफरेंस निकाल लो। अगर आपकी क्लोजिंग कैपिटल हायर है in comparison to opening capital तो इसका मतलब आपने प्रॉफिट अर्न किया है, और अगर आपकी ओपनिंग कैपिटल हायर है और क्लोजिंग कैपिटल कम रह गई है तो एट द ईयर एंड तो समझ जाओ भैया हमने पहले के कंपैरिजन में जो है कुछ अमाउंट लूज कर दिया है, हमें लॉस हो गया है। इसके अलावा प्रॉफिट कैलकुलेट करने का एक तरीका और होता है कि अगर मैं अपने रेवेन्यू में से एक्सपेंसेस को माइनस कर दूं, इनकम में से एक्सपेंसेस को अगर हम लोग सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो भी हमें क्या मिल जाएगा, प्रॉफिट मिल जाएगा। तो किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, बहुत सिंपल है, मैं आपको बता दूं। यहाँ आप देख सकते हैं कैपिटल ऑफ ए बिजनेस हमको गिवन है 70,000। इसके अलावा बच्चों यहाँ पर लाइबिलिटीज जो है वो कितनी है, 40,000 की। कह रहे हैं टोटल एसेट्स कैलकुलेट करके दिखाइए।
तो हमको सर पहले से ही पता है कि assets always equals to capital plus liabilities. हमारे पास जितने भी रिसोर्सेज होते हैं उनके दो सोर्सेज होते हैं, ओनर्स फंड और बोरोड फंड। तो यहाँ पर हम देखेंगे बच्चों, कैपिटल मतलब बिजनेसमैन ने कितना लगाया है सर 70,000, आउटसाइडर्स ने कितना लगाया है 40,000। दोनों को बच्चों एक काम करो ऐड कर लो, तो हमारे पास कितने के एसेट्स होने चाहिए 1,10,000, दैट्स इट। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन हमने रखा था सो डेट आपको जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पे क्लियर हो जाए। नेक्स्ट देखिए, यहाँ कुछ हम देख सकते हैं लेवल वाला क्वेश्चन है हमारे पास। From the following information calculate total assets of the business. Capital बच्चों हमको गिवन है यहाँ पे 4 लाख की, क्रेडिटर्स हैं हमारे पास 3 लाख के, लाइबिलिटीज भी बोला जाता है इन्हें। Revenue earn during the period, साल भर में हमने 7,50,000 रुपए कमाया है। एक्सपेंसेस इनका ड्यूरिंग द पीरियड, साल भर में आपने 2 लाख रुपए खर्च किया है। वैल्यू ऑफ अनसोल्ड स्टॉक जो है बच्चों वो आपके पास है 2 लाख रुपीस का। तो एक चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पर ये वैल्यू ऑफ अनसोल्ड स्टॉक यहाँ कुछ भी काम नहीं आने वाला है, ये यहाँ पे आपको कंफ्यूज करने के लिए गिवन है। कैसे सॉल्व करेंगे मैं आपको बताता हूँ। ये आपसे कह रहे हैं कि भाई आप लोग एसेट्स निकाल के दिखाइए, तो एसेट्स निकालने के लिए मेरे पास एक ही तरीका है भाई, कैपिटल प्लस लाइबिलिटीज़। हम कैपिटल और लाइबिलिटीज़ दोनों को जो है ऐड कर देंगे तो हमारे पास पता चल जाएगा कि इनका जो टोटल हमारे पास कॉन्ट्रीब्यूशन है वो कितना है, और वही हमारे लिए क्या होते हैं, टोटल एसेट्स होते हैं। एक काम करो यार, पहले प्रॉफिट पता लगाते हैं। तो चूंकि यहाँ पर हम लोगों को रेवेन्यू और एक्सपेंसेस दोनों गिवन है, तो प्रॉफिट्स इक्वल्स टू हो जाएगा sir revenue minus expenses. Sir यहाँ पर जो हमारा रेवेन्यू है वो गिवन है 7,50,000, इसमें से सर हम माइनस कर देंगे अपने एक्सपेंसेस, और एक्सपेंसेस हमारे कितने गिवन है सर 2 लैक्स, तो भाई दोनों का निकाल लो डिफरेंस। सर यहाँ पर ना 5,50,000 का तो सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट ही है। अब क्या कह रहे हैं, एसेट निकाल दो, ये लो भाई एसेट्स निकाल देते हैं। तो sir assets equals to, sir अब तो आपने याद ही करा दिया, नींद में भी आ जाएगा तो हमको कोई भी पूछने तो हम बता देंगे कि assets always equals to capital plus liabilities. तो यहाँ पर बच्चों ध्यान देने वाली बात है कि कैपिटल हमारे पास कितना गिवन है सर, कैपिटल यहाँ पे हमारे पास गिवन है कितना, 4 लैक्स। इसमें सर ना पहले आप ना प्रॉफिट ऐड कर दीजिए, तो प्रॉफिट हमारे पास कितना है सर, 5,50,000 का हमारे पास प्रॉफिट है, और इसमें सर अब आप, आप ऐड कर दीजिए लाइबिलिटीज जो कि हमें क्रेडिटर्स के फॉर्म में गिवन है, कितनी, 3 लैक्स। अब इन सबको ऐड कर लो बच्चों, कितना निकल कर आएगा सर, 4 लाख और 5 लाख कितना हो गया, 9,50,000। 9,50,000 में 3 लाख ऐड कर दीजिए, कितना आ जाएगा सर, 12,50,000। मतलब इस बिजनेस के पास जो टोटल एसेट्स हैं वो कितने के हैं, 12,50,000 के। तो इस तरीके से बच्चों इन क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है। पहले अपना प्रॉफिट पता लगा लीजिए, प्रॉफिट को कहाँ लेके चले आइए, कैपिटल में। ऑब्वियसली बात है लॉस होगा तो माइनस कर दूंगा, भाई मालिक का हिस्सा होता है प्रॉफिट और लॉस। प्रॉफिट हो रहा है तो प्लस करो और लॉस हो रहा है तो माइनस कर दीजिए। तो यहां बच्चों हम लोग ने देखा कैसे सॉल्व करना है इस क्वेश्चन को, और दिखाता हूं आप लोगों को।
इस क्वेश्चन में देखना जरा क्या कह रहे हैं। A commenced his cloth business on 1st April 2021 with a capital of rupees 30,000. On 31st March 2022, his assets were 50,000 and liabilities were 10,000. Find out his closing capital and profit earned during the year. बिल्कुल पता लगा सकते हैं। अब मैंने आपको क्या बताया कि वो सिंपल से चार फॉर्मूले होते हैं, वो यूज करना है, लेकिन तो भी जो बच्चा है ना वो कहीं ना कहीं उसको तकलीफ होती है कि इनका एप्लीकेशन किस तरीके से किया जाता है। छोटी छोटी बातें ध्यान में रखोगे ना कभी भी कोई दिक्कत नहीं जाएगी। इफ यू रिमेंबर, मैं आपको जब पहला इसका जो पेज था मेरा, वहां मैं आपको बता रहा था, स्लाइड बोलनी चाहिए यार, हमारी जो पहली स्लाइड थी वहां पर हम लोग देख रहे थे कि वह आपको बता रहा था assets equals to capital plus liabilities, और वहां मैंने आपको बहुत ही फोर्सफुली समझाने की कोशिश करी थी कि जब कभी भी आप लोग इस इक्वेशन को यूज करेंगे और वहां से कैपिटल निकालेंगे तो वो हमेशा क्लोजिंग कैपिटल ही होगा। तो यहां पर भी बच्चों ऐसी कुछ करने का है अपने को। यहां देख सकते हो ये कौन सी कैपिटल है सर, ये तो ना ओपनिंग कैपिटल है क्योंकि साफ साफ दिख रहा है सर हमको यहाँ पे फर्स्ट अप्रैल लिखा हुआ है। अपने को कौन सी कैपिटल चाहिए सर, क्लोजिंग कैपिटल चाहिए। तो ये वाला फॉर्मूला लगाओ भाई, assets equals to capital plus liabilities. याद आ रहा है बच्चों? तो मैंने आपसे कहा था कि जैसे ही आप इस इक्वेशन को यूज करेंगे इसमें से जो कैपिटल निकल कर आती है ना वो हमेशा क्लोजिंग कैपिटल ही होती है। तो एसेट्स हमारे पास ईयर एंड में कितने की गिवन है सर, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ के अपने पास एसेट्स हैं। कैपिटल सर वो तो अपन ने अभी पता लगानी है, और ये कैपिटल कौन सी कैपिटल रहेगी, क्लोजिंग कैपिटल। अब आते हैं बच्चों अपन लोग किस पे, लाइबिलिटीज़ पे, तो वो हमको कितनी गिवन है सर, टेन थाउजेंड। ट्रांसपोजिशन कर लीजिए तो कैपिटल इक्वल्स टू कितना आ जाएगा सर, फिफ्टी थाउजेंड में से टेन थाउजेंड की लाइबिलिटीज़ जो है वो सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, तो सर कैपिटल जो है फोर्टी थाउजेंड। देखो बड़ा सिंपल है यार, पचास हज़ार के टोटल एसेट है उसमें से दस हज़ार के बाहर वालों ने लगाए, तो बिजनेसमैन ने कितने के लगाए होगा, फोर्टी थाउजेंड का। सर ये जो कैपिटल है ना, आपने जैसे बताया कि इस वाली इक्वेशन को जब भी यूज़ करके सॉल्व करो तो हमेशा क्लोजिंग कैपिटल ही आती है। अब अगर मुझे प्रॉफिट पता लगाना है तो मैं अभी कैसे पता लगाऊंगा प्रॉफिट्स? सर आप ना आपकी बार अपनी ओपनिंग कैपिटल में से को क्लोजिंग कैपिटल से क्या कर दीजिए, माइनस कर दीजिए। तो यहाँ पर sir at the year end हमारी कैपिटल कितनी है हम ये देख लेते हैं, और सर स्टार्टिंग में आपने कितनी कैपिटल लगाई थी हम ये देख लेते हैं। तो closing capital minus opening capital, sir closing capital जो है ना अपनी ईयर एंड में हो चुकी है फोर्टी थाउजेंड, लगाए थे सर अपन ने थर्टी थाउजेंड, सर बल्ले बल्ले हो गई सर इधर पे तो टेन थाउजेंड रुपीज़ इंक्रीज हो गए, मतलब यही आपका क्या है प्रॉफिट है। अरे साल की शुरुआत में तीस हज़ार लगा के ईयर एंड में चालीस हज़ार कर लिए तो कैसे हो गया, प्रॉफिट से हुआ है। इस टाइप से बच्चों इन क्वेश्चंस को हमें सॉल्व करना होता है। कैलकुलेट टोटल लाइबिलिटीज। अब टोटल लाइबिलिटीज क्या बोला है पहले ये समझ लेते हैं। तो अगर हम लोग बात करें बच्चों टोटल लाइबिलिटीज की, तो टोटल लाइबिलिटीज का मतलब होता है Internal liability plus external liability. तो जो कैपिटल है ना बच्चों वो हमारे लिए होती है क्या, इंटरनल लायबिलिटी। और बच्चों जो आप लायबिलिटीज बोलते हो ना, बेसिकली वो अपने आप में होती है एक्सटर्नल लायबिलिटीज, और दोनों को अगर ऐड कर दो तो क्या बन जाता है, टोटल लायबिलिटीज। तो यहाँ देख सकते हैं अपन लोग क्या क्या गिवन है। सर यहाँ पे हमको कैपिटल गिवन है, लेकिन भैया ये ओपनिंग कैपिटल है, ओपनिंग कैपिटल नहीं चाहिए होती यार, हमको चाहिए क्लोजिंग कैपिटल। क्रेडिटर्स हमको गिवन है क्लोजिंग वाले पचास हजार के, रेवेन्यू गिवन है, एक्सपेंस गिवन है। Also calculate amount of owners capital at the end. अच्छा भैया चलिए बिल्कुल कर देते हैं आप लोगों के लिए। तो यहाँ एक काम करो भाई, सबसे पहले तो पता लगा लो कि भाई प्रॉफिट कितना हो रहा है। तो सर प्रॉफिट्स जो है ना वो कैलकुलेट किए जाते हैं रेवेन्यू माइनस एक्सपेंसेस से। तो रेवेन्यू माइनस एक्सपेंसेस कर देते हैं अपन लोग। सर रेवेन्यू जो है यहां पर वो है सेवेंटी थाउजेंड और एक्सपेंसेस जो है सर वो है हमारे पास सिक्सटी फाइव थाउजेंड। वाह भाई वाह, सिर्फ पाँच हज़ार रुपये कमाया इसने अभी तक। चलो कोई बात नहीं भाई, हर एक पैनी का वैल्यू होता है। तो फाइव थाउजेंड का हो गया है प्रॉफिट। सर अब आप एक काम करिए, आप यहाँ पर ना इसका जो कैपिटल है वो पता लगा लीजिए। तो बच्चों यहाँ पर मैं अब क्लोजिंग कैपिटल पता लगा रहा हूँ। आप देखिए स्टार्टिंग में इसकी कैपिटल कितने की थी सर, सिक्सटी थाउजेंड की। इसने प्रॉफिट कितना अर्न किया है सर, फाइव थाउजेंड। मतलब अब इसकी कैपिटल कितनी हो चुकी है सर, सिक्सटी फाइव थाउजेंड। तो बच्चों आपकी जो इंटरनल लाइबिलिटी है ना वो तो मैंने कैलकुलेट कर दिया है, एक्सटर्नल लाइबिलिटी हमको ऑलरेडी गिवन है, यहां से निकल के आ जाएगी हमारी टोटल लाइबिलिटीज। तो टोटल लाइबिलिटीज इक्वल्स हो जाएगा internal liability in the form of capital. भाई ये भी लाइबिलिटी है सर, कैपिटल कब से लाइबिलिटी हो गई? अरे भाई एक ना एक दिन बिजनेस बंद होगा ना, उस दिन तो आपको ये पैसा लौटाना पड़ेगा। हर वो अमाउंट जो लौटाना होता है वही लाइबिलिटीज होती है, लेकिन चूंकि ये घर वाले व्यक्ति को लौटाना है इसलिए इसको इंटरनल लाइबिलिटी बोला जाता है। एक्सटर्नल कितनी है सर, फिफ्टी थाउजेंड की अपने पास एक्सटर्नल लाइबिलिटी है, दोनों को ऐड कर लीजिए सर, वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड जो है ना वो हमारे पास यहाँ पर टोटल लाइबिलिटीज है। तो इस तरीके से बच्चों आपने इसको सॉल्व करना होता है। और देख लेते हैं <clears throat> on thirty first March two thousand twenty two the total assets and external liabilities were one lakh and three thousand respectively, only three thousand. During the year, the proprietor had introduced additional capital of rupees 10,000 and had withdrawn 60,000 for personal use. ये हो गया एडिशनल कैपिटल, ये हो गया बच्चे इसका drawings. He made a profit of 10,000 during the year. Calculate the capital as on 1st April 2021. तो यहां पर हम लोगों को ये निकाल के दिखाना है कि भाई इनकी ओपनिंग कैपिटल कितनी थी। ओपनिंग कैपिटल पे पहुंचने से पहले ना भाई क्लोजिंग कैपिटल पता लगा लो। तो सर हमको बहुत अच्छे से याद है कि जब कभी भी assets equals to capital plus liabilities वाली इक्वेशन यूज की जाती है, इसके अंदर जब हम सर इससे कैपिटल कैलकुलेट करते हैं तो वो हमेशा क्लोजिंग कैपिटल ही होती है। तो एसेट्स देख सकते हैं सर हम यहाँ पर वन लैक्स के, कैपिटल सर अपन ने पता लगानी है सर ये क्लोजिंग कैपिटल है, और सर यहाँ पे जो लाइबिलिटीज है वो है ओनली फॉर थ्री थाउजेंड। अब मैं यहाँ पे ट्रांसपोजिशन करके काम करता हूँ बच्चों, कैपिटल पता लगा लेता हूँ। तो वन लाख में से थ्री थाउजेंड माइनस कर दो सर, नाइन्टी सेवन थाउजेंड का जो है हमारा क्लोजिंग कैपिटल आ चुका है।
अब एक काम करिए, क्लोजिंग कैपिटल को खोलिए बच्चों, जो स्टार्टिंग में मैंने आप लोगों को एक फॉर्मूले के फॉर्म में बताया था, जिसको मैं कहता हूँ कि फॉर्मूला होता नहीं है। तो आप, मैं तो कह रहा हूँ बिल्कुल याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं। इधर देखो, बिजनेस स्टार्ट किया मैंने, क्या हो गई मेरे लिए ओपनिंग कैपिटल, जो कि हमको पता लगानी है। इसके बाद हमने और बिजनेस में पैसे लगाए, सर इसको बोला जाता है एडिशनल कैपिटल। तो ऑब्वियस सी बात है कि इससे मेरी कैपिटल इंक्रीज हो रही है तो मैं इसको प्लस ही करूँगा। सर एक हिस्सा हमने बाहर निकाल लिया, इसको क्या बोला जाता है, ड्राइंग्स, तो आप इसको माइनस ही करेंगे। और सर बिजनेस ने क्या अर्न किया है इस बार, प्रॉफिट अर्न किया है, तो प्रॉफिट से सर हमारी कैपिटल इंक्रीज होती है, इसलिए प्लस कर दीजिए, लॉस होता तो माइनस कर देते। हो गया। अब एक काम करो, यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो। क्लोजिंग कैपिटल मेरी कितनी है sir, ninety seven thousand. Opening capital sir यही तो अपन ने जो है वो पता लगानी है। एडिशनल कैपिटल सर वो भी हमको यहाँ पर क्वेश्चन में गिवन है, कितना, टेन थाउजेंड। सर इसके अलावा ड्राइंग्स भी है, कितने की ड्राइंग्स किया बंदे ने सर, सिक्स थाउजेंड रुपीज़ की ड्राइंग्स है। और इसके बाद सर हमारा जो प्रॉफिट है वो प्रॉफिट कितने का है सर, टेन थाउजेंड रुपीज़ का। अब इसको प्लस माइनस करके अपन ने ट्रांसपोजिशन करना है। तो सर इधर पे नाइन्टी सेवन थाउजेंड को वैसे ही रखे रहने दीजिए। यहाँ से कितना निकल कर आ रहा है सर, फोर थाउजेंड, और प्लस टेन कर दोगे तो कितना हो जाएगा सर, फोर्टीन थाउजेंड। तो फोर्टीन थाउजेंड को आपको माइनस करना पड़ेगा नाइन्टी सेवन से, तो बच्चों आपको आपकी ओपनिंग कैपिटल मिल जाएगी, आपको पता चल जाएगा आपने स्टार्ट कितने से किया था। तो यहाँ पर नाइन्टी सेवन थाउजेंड में से ट्रांसपोजिशन करके मुझे माइनस करना पड़ेगा, यहाँ से फोर बच रहा है, फोर बाहर निकाल लो, टेन कितना, फोर्टीन, सर ये हो जाएगा एट्टी थ्री थाउजेंड। एकदम क्लियर। तो यहां बच्चों हम लोगों ने अपना chapter number five accounting equation भी सारे एस्पेक्ट से कंप्लीट कर लिया है। तो आप देख सकते हैं बड़ो बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं अब की बार अपन लोग आगे। तो कोई भी वीडियो मिस मत करना, अगर Accountancy अच्छे से सीखनी है तो बहुत कॉन्सेप्चुअल आपके लिए बहुत डिटेल में लेक्चर्स बनाए जा रहे हैं। अपने फ्रेंड्स को भी सजेस्ट करिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।